आजना कार्यक्रमना सव प्रथम वक्ता प्रफेसर डॉक्टर भद्रायु भाई वचरा जानी छे आपने सव आम तो एमना अलखिये छी है एकोई परिचाई ना महताज नाची इछता पन उन तेमनों टूको परिचाई आपवामारोकी शक्तो न थे प्रफेसर डॉक्टर भद्रायु भाई वचरा जानी आप बेंक नी काईमी नोकरी छोडी शिक्षन नी केडिये वड़या छो आप लोक भारती युनिवर्सिटी फोर रूरल इनोवेशन सनो सराना पूर्व वाईस तांसेलर छो आप जीव विगिनान नास्नातक शिक्षन अनुस्नातक अने जातिय शिक्षन ना क्षेत्र ना प्रथम भारतीय डोक्टरेट छो 12 स्कोलर्स आपना मार्ग दर्शन है ठळव पी एचडी करी चुक्या छे आप त्रन वर्ष प्राथमिक शिक्षक नव वर्ष माध्यमिक शिक्षक अने 24 वर्ष अध्यापक तरीके रहा छो 12 वर्ष सुधी आप UGC नी इंटर युनिवर्सिटी इंसिट्यूट ना प्रोफेसर अने डाइरेक्टर पदे रहा छो सवराष्टर युनिवर्सिटी ना प्रेक्षा नी अमक तरीके वधारा नो हवालो संभाली आपे विक्रम जनक एग्जामिनेशन रिफोर्म्स करेल छे अने जहनी समग्र देशे नोंधली देल छे आप अदानी फाउंडेशन अमदावाद ना एडवाइजर एजुकेशन तरीके पन राश्ट्रिय स्तरे सेवा प्रदान करेल छे अपना पांत्रिस्थी वधू पुस्तकों प्रकाशित थाया छे जहमां थी हैयूं मस्तक हाथ अने मूठी उचे रा सो मानवरत नों बेस्त सेलर पुस्तक रहा छे तो आवा प्रफेसर डॉक्टर भद्रायु भाई वश्रा जाने नहीं विनंति करूं कि ते ओ आजना प्रसंगे तेमनों वक्त विया आपे नमस्कर श्री रामकृष्ण आश्रम राजकोटना आ विवेक होल मां समग्र विश्वसमक्ष जे एक विवेक मैं तरिपुटी तरीके पूजनिया छे एवा श्री ठाकूर मां शार्द्यादेवी अने स्वामी जी ना चे रणों मां वंदन करूछु आ गारेक्रम ना आयोजन मां अने आश्रम नी बद्यक प्रवरुत्यों मां बहु सहच्ता थी जे ने त्रुट्व करी रया चे तेवा आदर निया श्री निकलिश्वरा नंजी माराद ने प्रणाम करूछु आजना समई मां सिक्षण नो भार सहन करवो ए मात्र सिक्षक माटे अगुरू ना थे सिक्षण अधिकारी माटे पन अगुरू थे पन तेम चतना अस्ते मुखे जे आजवाबदारी नू सरकार्वती वहन करी रया चे तेवा श्री दिक्षित भाईने पन हु प्रणाम करूछु आजु सव संतोने ने आप सवने मारा सिक्षक दिवसने हार दिक्सु बेच्छाओ। मित्रो मारे अपनी साथे बो व्याख्यानात्मक वाद करवी न थे एकला माटे कि आपना विद्यार्थियो और विद्यार्थियो पछे आपने सिक्षको अधियार ना सोशल मीडिया मा रममान इतले के लगभग दिवसमा जागता हुए इतली वार आपनु ध्यान वाट्सअप यूनिवर्सिटी दोरती होई चाहां तमने खाल चेह एवे बहु स्थोरस मजाने हड़वी वाद चेहां के डाइपर औने वाट्सअप भी सरखां चेहां कारण के थोड़ी थोड़ी वार चेकर उपड़े के काई आवियू चेहां एन आपने पन सिकार छिये अलबद मोबाइल ना के सोशेल मीडिया ना कोई नेगेटिव पासा हुँ गणतो न थे हुँ तो एने अधुनिक जमानानो परमेश्वर गणु छुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ सोशेल मीडिया अथवा तो मोबाइल ये कोई दुष्मनावट माटे ना थी अपनी माइत्री माटे छेकर तो साधन छेकर अपने साधब छिये तो आ समाहिने अंदर सिक्षकों माटे येवी चेलेंजुबी ताई जह है के तकी केम रहुु नहां आणुँँँँँँँँ संध्धध से कि टकी रहूं एम उटी मुश्केली इचे हैं टकी रहो पची रहो पची वर्ग मा जाओ पची भनावो बनावो तो सारी रिते भनावी शको हाथ तो बधू पची नहीं वाच चे पनाखा शासन में शिक्षक के ठकी केम रेवूं एम उटो प्रस्ण छे इतला माटे आजनो विशाई छे शिक्षक एक जोतीर दर्च केम शिक्षक नी वाद करी छे आजनो दीवस्तो विरल छे के जारे शिक्षक पोतानी उच्चतम मरियादाओने क्रोस करीने आउकासी क्षिती जोने आमबे त्यारे एक शिक्षक रास्टोपती था आए आपने खबर छे के सर्वपली राधाक्रश्ण जीनो अजी दनम दिन न कि भारतिय फिलोसोफी यत्वा तो भारतिय दर्शन मा जो को एक शिक्षक नु नाम सुपे रेलेवातू होई तो एपन रामकृष्ण राधाकृष्ण जीनू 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 पन इमनी एक विपरित बाबते चे के एमने फिलोसोफी मा विद्यार्ती तरीके जराई रसनो त एमने कोई दिवस फिलोसोफी बनुद नोतू तो केम भणे आश है और भणे पची तोच उपर केम बेठा आश है कारणेटलू के गरीब कुटूम बतूम और एमने विजाविश्यों भणवाता पन गरमा थियम कयू के आगला संता नो फिलोसोफी बनी गया चे तले ना के तोच उपर जाईने बेठा सर्वोच्यक बन्या और आज है आज है आपने एमना सन्नमान मा आजना सिक्षक दीवस ना नामे आपने मान प्राप्त करी रहा ची एले लिजन्डरी परस्नालीटी के जेने पोतानी लाइफ ने चलेंजरूपे लिधी और एवास तर उपर प तो में कल्कना करो कि तमारे जे नथी करव़न ते करवानू तमारा जीवनमा आवे तो तमें केभी रिते सुंदर रिते ने पर्याप्त रिते पोंची जैशक को एनू उधारन आपनी सामे छे कारण के रहाध्यक्रिष्णन शिक्षत तरीके जीवया और ये जोती आतमाले जोतीर धरनो अर्थ हेट सी मशाल हमाले नेखलो कि मशाल बहुत नेखलते है तो अग्र भाग उय सेंटिक्ष्णन ओय जोतीर धरनों अर्थ तेवयखे कित्ष्णतीर ड्मारे प्रश कितद़ को टरमें अव्यान चलाओ प्राण्चि एक मूमेंट चलाओ आपर एमेमेंट लीडर चोग, हूं लीडर शब्द बोलुचू, नेता शब्द नथी बोलतुू। नेता शब्द शारो निथी, अथ्वा सारो रेवाद दीदो निथी। मार्ते आपने लीडर कहिए। एक युवर्धा लीडर के जै τοर्च बहर שष्य हातमा एक मशालेल निकले छे के जे मशालना अज्वाले अज्वाले से आ ह country यात्रा चे चा लै छे तो आग अप्रक्रिया एक समर्थ गुरू समर्थ सिक्षक, विश्वन एठाकूर ने पाच्वल विवेकननजी चालिया, अझी महातंबर कॉंटु विवेकननड चालिया, तो में कल्पना करिशे क्या है क्या तो मानसने बुलिज़े वो बहु से लो चाहिए बहुत बुलिज़े अपने शांस्त्रों विधिविधन पने अपने मानसना गया पची थोड़ा क्वखतमा अपने बुलिज़े एवी बदी परंपरा गोथवाम हावे उठ्धमनु अचे मन से बुलिज़े अचें अचें मन तो मनसे हम के वदील पके बापूजी घेए घना थी। अफलिज़े उठ्धमन तो में और गामड़ा मां तो बहु सारीरे कहाई आउटमनु होई तो तो जैवे पोटो छे नए भीवाल उपर टांगवनों यने हर पेरानों एंने तो अब कर दो अब कर दो आए बेश जो उमे अर अगामे लागिये अना थी वधू और तु नथी अहके कल्च तो मानस ने भूलो जारे सेलो जो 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 किटलिक व्यक्ति विभूतियों केम नहीं बूलाती हो अमने उम्मेशा प्रस्न रहो जो तो में नाम बोलो विवेकान न देखले कोई ने अवपरी चित लाग्तूज न थी ठाकूर बोलो जो अवपरी चेद न नानक रो छोकरतमने वेतरन प्रसंगों कहीं शके छाए कितना वर्षों थे गया ने गय आएं थी तो जिमनी वात इमना गया पछी जिंदगी नो एज साचो पढगो छे गनी के होई ना अव्यक्ति नेनो नाम बोलाया करें तो वर्षों पछी पन जेनो नाम बोलाया तलो नहीं आपन ने ने पगले चलवान उमन थाए ये ठाकूर जेवा समर्थ गुरु ने विवेकानन्द जेवा एक सफर सफर सिक्षक मले हो कि जने आखी दुनियान दोरवानों काम करें। विवस दे टोर्च बेटर टोर्च बेरर अब दे एंटायर वर्ड नोट येस्टरडे नोट तुडेए इवन टुमोरो अलसो मित्रो आ तात्विक वात करया पछी मारे उच्छू बोलू एव में नक्की राख्यू चे कानके मने ख्याल चे के सिक्षकोज खुब बोलता होई चे एटले पछी एने कोई बोले तो ये कंटाली चाता होई अपनो कंटालवानो स्पान पना सोशिल मीडिया ने ने बो अच तो थेए गयो अने तो ये तो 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 कर दो और यक्ट कर यांच, तमारी साथे जोड़ा हुआ हुआ जोड़ा हुआ हुआ, मारज 2nd बन जराश शांती थी शब्द उपलवानाः and you know, contributed to that field. What according to you is the situation of the current education system? Okay, very interesting question and this might take like five minutes for me to answer this question. No worries, all yours. बिए जो इज पास आज एडुकेशन सिस्टम है अरे इंडिया में है, क्या यह हमारा अपना एडुकेशन सिस्टम है? sadly no, this education system was left behind by the Britishians, British ने जो education system हमें दिया है वो ही आज हमारे पास है, with little changes in it, now British की education system करती क्या है, this education system बनाता है job seekers, this education system बनाता है corporate slaves, तो ब्रिटिश ने एक ऐसा एडूकेशन सिस्टम लाया ऐसे लोग मिल सके जो उनको केश्चन ना कर सके ऐसे लोग मिल सके जो क्रिटिकल थिंकिंग ना कर सके तो ब्रिटिश की एडूकेशन सिस्टम आपको कॉर्परेट स्लेव्स बनाती है प्रिटिश के एडूकेशन सिस्टम हमें जॉब सीकर्स बनाती है बट इंडिया टुड़े नीड्स जॉब प्रोवाइडर्स तूसरी जो गरबरी हमारे एडूकेशन सिस्टम में क्लीप कर गए वो ये कि हमने पूरी अकैडमिक्स को पास और फेल के मैयार पे लाके खड़ा कर गए कि आप पढ़ाई करते हैं सीखने के लिए नहीं आप पढ़ाई करते हैं पास या फेल होने के लिए तो उसे होता क्या है मेरे जैसा एक कमजोर बच्चा क्लास वन में मैट्स में 40 लाता है तो मुझे कहा जाता है कि आप मैट्स में पास हो गए फिर मैं क्लास 2 में जाता हूँ फिर मैं 40 लाता हूँ तो कहा जाता है कि आप मैट्स में फिर से पास हो गए तो यानि मैं 60 नंबर जो नहीं ला पाया तो 60% में नहीं सीख पाया कि पढ़ते सीखने के लिए नहीं है मेरे academics को learning percentage पे नहीं लाया गया मेरे पढ़ने को pass या fail पर लाकर मुझे zero बना दिया गया क्योंकि मैं pass होका degree दो ले लूँगा और मुझे job भी मिल जाएगी और फिर किसी corporate world में मैं गुलामी के लिए पहुँचा हूँगा अगर आप 99 लाते हैं तो 99% सीखा आपने आप टॉप नहीं कर गए 99% सीखा आपने एक परसेंट अभी भी नहीं सीखा आपने अगर आप 100 में 100 लाते हैं तो pass हुए आप एदूसरी बात तीसरी बात कि हमारा जो education system है आज का वो आपको road learning पे focus करता है आप पढ़ते जाते हैं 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 पर आपको पता नहीं आप क्या पर आपने पढ़ा होगा कि इंडिया में जो food grains है वो millet है बाजरा है जौर है ये बढ़ा आपने, पर कभी देखा आपने इन चीज़ों, बढ़ा है, बढ़ा है, पर आपने इन चीज़ों, मैंने भी कभी देखा नहीं, नहीं दिखाया गया इसको, बाजरा तो आप बाजरा देख लेते हैं, तो आप पता करते हैं, बाजरा उगना क्यों बंद हो गया है क्यों बाजरा लोग आज नहीं खा रहे हैं? पहले के लोग बाजरा खाते थे, पहले के लोग मिलट्स खाते थे, जोर खाते थे, आज क्यों नहीं खा रहे हैं? तो experiential learning is what we need, hands-on learning is what we need, we need to see and know what we are learning, आज हमें वो दिखाया नहीं जाता, वो बताया नहीं जाता, सिर्फ पढ़ाया जाता, तो आपको पता है कि ये, ये हार्ट है, और हार्ट के ये chambers है, हार्ट में ये arteries है, ये हैं, ये हैं, मगर आपको कभी इनसान का दिल दिखाया जाया तो आप बोलेंगे कि भाईया ये क्या है, तो ये, practical learning is what we need, आज के दिन पर, hands-on experiential learning, तीसरी चीज़, तो चौती चीज़ है, वो ये कि हमारे education को हमने समझा, कि academics ही education है, क्या, academics ही education, academics is just a drop in the ocean of education, I would say, the remaining water is तरभियत, is upbringing, कि भाईया बात कैसे करते हैं, are you confident, are you creative, do you have critical thinking, are you developing higher order thinking skills, are you questioning things, how do you sit, how do you conduct yourself with people, ये सारी चीज़ों को छोड़कर हर चीज़ को academics पे ले आया, academics is not education, education is a holistic thing, जहाँ एक इनसान को बहतर इनसान बनाते हैं, एक corporate slave नहीं बनाते हैं, सबसे बड़ी कभी हमारे education system हीगा, वो ये हमारे सारी जो fraud हुआ मैं कहता हूँ, education system में, वो ये कि हमने academics को, हमने subjects को stream में बाढ़ दिया, कि भाई अगर आप सबसे brilliant बच्चे हैं, तो आप पढ़ेंगे science, अगर आप 90 लाते हैं, तो science पढ़ेंगे, अगर आप 70 से 80 लाते हैं, तो आप commerce पढ़ेंगे, ये समझे, कि atom bomb को इस्तवाल नहीं करना था, तो अगर atom bomb बनाने वाले ने sociology और psychology पढ़ा होता, और atom bomb जिसके हाथ में पहुँचा, अगर उसने psychology और sociology पढ़ा होता, तो उसे पता होता, कि bomb फोड़ना नहीं था, तो इसने बता रहा हूँ मैं कि हमने subjects को stream में बाढ़ कर, अगर मैं आखरी बात, अगर मैं science पढ़ रहा हूँ मैं, तो क्या मेरे पास हक नहीं कि मैं accounts भी पढ़ हूँ मैं, तो आज जरूरी है multi disciplinary learning का, But you're an expert of one thing, if people ask that, what would you say? You can have majors and minors, you need to have the hang of almost all the subjects, you need to learn accountancy, you need to know economics, you need to know history, you need to know sociology, you need to know psychology, you can be an expert of history, but you need to know the basics of physics, पर हमारे साथ ये fraud किया गया, आप physics पढ़ेंगे पर हमिस्टरी नी पढ़ सकते, आप sociology पढ़ेंगे पर हमिस्टरी नी पढ़ सकते, क्योंकि हमारे साथ ये fraud आपने, क्यों? क्योंकि आपको corporate slaves चाहिए थे, आपको easy way बच्चों को देना था, कि भाई ये ये पढ़ो, number ला आपके हमें सर्फ करो, sadly. making education है, मानस करवानों चाहिए. मुद्धतमर हो आवेके शो तकलिप छे, मै आवीडियो आपके प्रस्तूत करयो, कि education मा कितली तकलिप छे, आपने बोल्वानी जरू नथी, आपनी समक्ष आजर थाईगे. हावे आ तकलिप मा थी बाहर निक्लवा माटे प्रयास नथी थता, एवाद पंचानू टका साची छे, पांच टका खोटी छे, एनुएक कारण छे, कि दरेक सरकार निये फरज बन्ती होई छे, कि एणे education अने health बे उपर ध्यान आप पूझ पड़े, ना आपे तो सरकार ठके नहीं, बीजी बाबतों तरफेनों ध्यान जाए, तो सरकार जोख जोखम मा आवे, और जोखम मा आवे और मुश्केली सुँ होई ए उन तमे अतियार जानी एची ये, तो आपनी समख्ष 2020 मा नेशनल एजुकेशन पॉलीसी आवी, एपॉलीसी नी अंदर आमाजे मुद्दाव काया चे, एना सोल्यूशन्स मुक्या चे, आने नो विश्या पॉलीसी घड़नारा, एक वीशेक जना माथी कोई एवा मानस नोतो, कि जने स्रिक्षन साथे सिद्ध के प्रत्यक्ष अत्वा परोक्ष संबंध नोतो, कस्तुरी नंजन जेवी एक इंटलीजन व्यक्ति जने चेर करियू, एने अंदर आना सोल्यूशन छे, हावे प्रस्न क्या छे, एनो स्विकार करवानों छे, स्विकार करवा मां शून नड़े छे, तो के गवर्मेंट आपन ने आदेश आपे आटलू करो, एकला अपने करिये, वी आर वेटिंग फॉर सम आदेश फ्रूम दे गवर्मेंट, आपने एकला बदा कंडिशन थाही गया छे, कि सेम आपने एक फर्निचर बनाऊना रो आओ तो जिने आपने सुतार केता, और सुतार एक थेलो आपने एक थेलो आपने एक मुक्तो, पोतानों शौटकादीने खित्ती लगारतो, और पछि ए अंदर वेपैने पोतानों काम करतो, और एज जे हथोड़ी वापरतो, एजे वस्त कि अईयर एक वस्त वाड़ा ने फृरर करते है बनाऊना चीक्टादी लगारतो बनाऊ कि मारी थेलोगार पहला थेलोह पर्च्र बारकादों पड़तो थेलों पर जे अचने उप रचय काड़वान कि उप अखने तो ने तो जे आपने चटेश पर चड़तों पर थेलों ऑ वोट लागी याई अबदू एने कोने शिख्यूू अबुदकार शुटार अने आजनो जे मिस्तरी आवयो इनोवेशन क्या थी आगया एनामाट कोई टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम मातरा अपने जेवा ची बारत देशनी अंदर के जहां सिक्षको माटे तालिम राखिय अध्यक्त करी ते पूरी थास अख्की पोलीसी अंदर जेके वाम आयू छे एमा थी चालिस्ट काई विवस्तु हो छे के जे हूने तमे काले करी शक्ये मारी पासे त्याने वो समय ना थी ने तरू तमने इलस्टेट करी ने आपू अपनी मर्यादा हो छे नथियू क्लास्रूम भर्चक थे वाली हो जेनी समझ प्रमान मा सरेरास्ती ओठी थे ए पोतानी जातने स्विक्षन एक्सपोर्ट गणे और स्विक्षक ने दरेक बाबत ने अंदर चंचू पात करें अब दुच थे पन जीवन मा बदी मुशके लिए थे तन आपने जिविये तो आ किम करी शक्कियां अपड़े एक नानकड़ी बाद जो टीचर्स बनना चाहरे हैं दो बच्चियों ने कहा है कि मैं टीचर बनने का मन है तो हम क्या करें देखो ध्यार्म रभू जैसे यह हैं तुमें सारे बच्चे बैठी है आजकल इंटरनेट की वज़े से एटेंशन जो है इंसान का बहुत कम हो गया है बहुत ही कम है पहले के दौर में क्या था कि जब हम क्लास में बैठते थे वैसे मैं कम बैठता था क्लास में लेकिन जब मैं बैठता था कभी कभी as a student चालिस पेंपालिस मिनिट टीचर के लिए बड़ी challenging situation थी कि वो बच्चों को बिठा क फिर खे कि स्कूल में तो टीचर ताना शाह होता है स्कूल में टीचर क्लास में बच्चे की हमत निए कि बार चला जाए जाएं तो पिटेगा अच्के तरीके से तो चुप चांबेशने हैं उसको को रिच में बच्चे के उपर दिल्ली में यहां का मुझे नहीं प्रता दि चले गए बहुत डिसहार्टिंग होता है दिल तूट जाता है दिल बैठ जाता है कैसी करें और आजकल सबसे बड़ा चैलिंज क्या है आपने क्लास में कुछ बोला बच्चे ने खटाक से गूगल किया बोला सर आप गलत पढ़ा रहे हैं मैम आप गलत पढ़ा रहे हैं दिस इस बच्चे को जुल सादू मैं और एक क्लास के वाद अलग से बोल दे पाप सब के सामने बोल दिया इज्जत भी ने रखी तो टीचिंग की दुनिया आज के बड़ी मश्किल है आज की जनरेशन जिसको क्या बोलते हैं जैन जी बोलते हैं आपकी जनरेशन को ना यह जो इस से माला जिकल फोन पर हो रहा है इवोल्यूशन का अगला से पर इंगुखा लंबा होने वाला हमारा यह बच्चे ऐसे हैं कि वीडियो देखते हैं वो भी री एक मिनिट वाली बीस सेकिंड वाली इंसा पर गए री देखी दो सेकिंड में ताय करते हैं ठीक है यह नहीं फिर खना किसी अगला दो दो सेकिंड में मामला खत्म होता है अब जिस समाज के बच्चे दो सेकिंड नहीं जहेल पारे किसी को उस समाज में टीचर को 40 मिनिट या 50 मिनिट प्लास में बैठना है खड़े होना है अब मेरा चैलिंज सोची यहां मेरे खिल से 1000 क्यास बस्तों होंगे ही जनरी बैठे ही हूं अब तक अगर मैं कुछ ठीक से ना बोल रहा होता अब तक दो चार लोगी बैठे होते कितना मुश्किल काम है तो अगर आपको टीचर बनने तो क्या जहन रशना है अगर आप फैक्ट और नॉलिज के बेस पर काम चलाना चाहेंगे तो नहीं चलेगा क्योंकि वो सबके पास है आपको दो चीजों पर गौर करना होगा पहला जितना हो सके इंटरेक्टिव होने की कोशिश कीजिए वन वे कम्यूनिकेशन अब नहीं चल सकता बोल जाएए इस बात को कम्यूनिकेशन हैस टू बे टू साइड़ बच्चे क्लास में इनवोर्ड रहें बोल सकें सवाल खड़े कर सकें आप जवाब दे और जब बच्चे सवाल करते हैं तो कभी-कभी कड़वे सवाल भी करते हैं तो आज के समय में टीचर को ये समझना होगा कि वो बच्चों का दोस्त है मालिक नहीं है तानशाह नहीं है बच्चों से दोस्ती कर लीजिए और दोस्त कुछ खराब बोल दे तो बुुरा भी नहीं लगता है उस लेवल पर बात करेंगे तो बच्चे टिकेंगे के लास में तीसरी बार सिखाने का सबसे अच्छा तरीका क्या है दो ही तरीके मैं उसका इस्सेमाल करता हूँ पहला कहानियों से सिखाईए हर चीज़ के वारे में कुछ अच्छे एक्जामपल्स कुछ कहानिया कुछ पॉलिटिक एक्सप्रेशन उन सब पर काम किजिए और दूसरा सबसे मात पूँ एक्सप्रेशन से सिखाना और एक्सप्रेशन का मतलब बच्चे को पढ़ाईए मत की गरीवी क्या होती है कभी कभी गरीवी के बारे में एक फिल्म दिखा दीजिए और हो सके तो बच्चों की उमली पकड़के एक गरीव इलाके मिले जाके दिखा देती है और जब बच्चे अपनी आख से देखते हैं दुनिया को तो जो उनको समझ में आता है वो किसी क्लास में समझ में नहीं आता है तो टीचिंग बई एक्जम्पल्स टीचिंग बई स्चोरीज टीचिंग बई फ्रेंड्ली एक्स्प्रेशन्स मेरे खेल से यह वो तरीके हैं जो टीचिंग के दुनिया में आज के सब में चल सकते हैं मित्रोटमने कद्याच आँ माहनू भाव नो परिचे है अशे जो तमें एज्यूकेटिव सोश्यल मीडिया मा परवड़ू तश्वतो आएएजनी दुनिया मा बहुं मुटा स्कोलर तरीके अभिकास दिव्यकिर्थी एज और इमनुए मुटमम मुटा फाईदों एज है के प्राथमिक साड़ाना विद्यार्थियों साथे बेसे के आएज ना ओफिसर साथे यह एक दम पोहुची शके तेम बात करवाते वायल जहुआ जहुआ अटलो भागे माल तेम पसंद करयो कि एक शिक्षक तरीके व्यथा व्यक्त करिये एक बराबर छे पन सामें सोलुशन सुन, केम करी शुँ आपड़े, शुँ करवु जो यह एक सुन्दर मजानो आपने यह विद्याले कुछ अलग सा है, अजीब सा है, पहली बात तो यह दुन्या से अलग जंगल में मंगल सा है, यहाँ पर बिजली का कोई कनेक्शन नहीं है, हर चीज सूर्य के उर्जा से होती है, बिजली, गर्मी और जितनी भी जरूरतें उर्जा की है, सूर्य उर्जा से और भवन सारे मिट्टी से बने, जहाँ हम एड्मिशन ट्राइटेरिया में डिस्टिंक्शन और परसेंटेज रखते हैं, देश बर में, दुनिया बर में, इस विद्याले में ट्राइटेरिया है कि आप फेल हुए हो अगर आप पास हुए हों, तो आपको वेटिंग इसमें रखा जा सकता है, लेखा जा सकता है तो यहाँ पर अलग तरीके से पढ़ाया भी जाता है, अगर वो हमारे तरीके से नहीं सीखते, तो उस तरीके से सिखाओ, जिस तरीके से वो सीखते हैं इस विद्याले को बच्चे एक छोटे से देश की तरह चलाते हैं, और जी कर सीखते हैं, अनुभाव से मिसाल के तौर पर, एक छोटी सी सरकार बनाते हैं, जो हर दो महिने में बदलती है, एक नेता चुना जाता है, और फिर बाकी विभाग सौपे जाते हैं और बच्चों को, तो कोई भाद्यपदार्थ का विभाग, कोई बिजली और उर्जा का विभाग, बच्चे संबालते में और फिर वो दो महिने के लिए अपने लक्श रखते हैं, और उस पे कारियावन करते हैं, और फिर उसकी रिपोटिंग करते हैं, और इस तरह से वो जिने हम कहते हैं life skills सीखते हैं, जिसकी जीवन मे जरूरत हो और जिन को हम किताबों से पढ़के नहीं सीख सकते हैं, जी मान लीजिये germ theory या कीठानों के बारे में अगर विशय हो तो उसे जीवन में प्रयोग करके जैसे jam बनाके खाने को लंबी समय के लिए रखने के तर्कीबें करके सीखते हैं और जो jam वो बनाते हैं apicot से, khubani से उसको बेजते हुए वो अर्थशास्तर सीखते हैं और उसके lab से जब बच्चे भारत के दर्शन के लिए जाते हैं तो वो जोग्रफी सिखते हैं और उसी तरह इस school में एक छोटे से देश की तरह इसकी अपनी एक newspaper पत्रिका है campus times उसी तरह campus radio है यहां तक की अपने एक time zone भी है तो इन सब को जैसे जीवन में वो पाएंगे आगे उसको जी कर वो जीवन सीखते हैं innovations नई नई अविशकार यहां के जीवन का एक हिस्सा है जिसमें बच्चे धाग लेते हैं और अविशकार यहां पर कुछ विश्यों के इर्दगिर्द भूनते हैं जैसे पृत्वी, सूर्य, हिम और अपनी तो पृत्वी यानि मिठी से यह पूरा विद्याले बना हुआ है और मिठी के घर जिसको विज्ञान का प्रियोग करते हुए फिर सूर्य के उर्जा से गर्माया जाता है और फिर यह साधारन सी सूर्य उर्जा की तक्नीक से यह भवन लदाख के माइनस 15 से 20 के सर्दियों में भी प्लस 15 से 20 में रहती है बिना किसी और उर्जा के अधियु में आतो कदा चतमे आने अगषो बराबर याद चे कोई ने कि अधिया एक बबब प्रसित फिल्म जो है जह एए जह मां अमिर खाने नो रोल करियो और हमना जेने अपना गुजरातमाते संतोख बड़ एक करोड रूपया नो एक करोड रूपया नो एक अमना जेम जे नाम आपने एक फिल्म बराबर जोयु जह एए आमानस ने सामे इतला बदा प्रश्न हो जह एए खासमे बात इतला मात करी है तुमने खाल से हमने थोड़ा एक बे महिना पेला ए अनिस्चित उपवास उपरता है सरकार ने जगार वा माते कि तामे लड़ाक साम जूओ तेमे जुमा सामसबीरने भागमा वे है उठीक है आमारीय श्योटता ने जूट ने एक एवा माते सामो एंगा कितलाइगर याट्पास Altमू इवास क्ल्या और प्रोग्तिवास केलिलियो उपवास उपवास्किलियो चाला क्यू चलो लाखिने कल याल एक विनिय कोई बरिन्सिपाल वड्रीकृटैय के टो प्रिंसिपाल भो बोल्टाब boo अपने एक mamy चारू एकी स्वीछार में प्रो फड़ फ्रिंसिपाल ले एकि अचिर्शी क्वार लाती ओट I can do, but I can do, I can't do, we should do this, what do we do, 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 that is not it, I have a problem with innovation, there are a lot of things on social media, there is a child in Assam, he had a boyfriend, he came from USA, he came from USA, the US had a place where he came from, he had a kid, he had a kid, they said, what do we do, what do we do, so that the village was there, there was plastic, there was a lot of plastic, there was a lot of plastic, and plastic was made by people, and people were made by people in school, स्कूल ना रूम में बराए जाए जाए तो लोगों विचे रुगानों आपने शूकर भूज हो जोई है यह लोगों को यह स्कूल शरूर करें स्कूल मा तो कोई अवमनो थो कानके जा चोक्रा हो था यह तो तो त्या पत्तर ने खाननी अंदर पैसा मले काम करता था जाए माबापने मुखल वानो था एनी पासे फीनो थी तो घरेखरनो संपर्क करें और चोक्रा उने बेगा करें पच्छी ने प्रस्णा आए उने पांच किलो प्लास्टिक जमा करवानौ ए तमारे फी। हुआ वनुसु एकलु प्लास्टिक एकली बोटल्स बजे भेगु थाव लाग्यू कि ए स्कुल नू मकानमा दीवालो प्लास्टिक बोटल थी बनावामा आवे। आखे आखी स्कूल बीजो कोई प्रकार नू फी लेती न थी प्लास्टिक लाइने आवो जोखो पांच किलो थाई उटाते मारी आवी गई एड्मिशन फी तूशन फी जाओ भणो बीजी एक सरस्वात कई न पूरू करो आख सर्च कर जो तमने मार्श है अवेलों को पासे टीचर था ने एकले नकी गरूँ कि टीचर नी ज़रूरत न थे तोशे नी ज़रूर था है एकले लों को ये पोतानी पासे 25 छोकर आवे और पांच-पांच मों में च्याँ पांच ये पांच आरे इंटरेक्शन अस्बनेंड वाइफे करियों मा ख्याल है हूँ कि ये चार उपर कामकरी शका है वा पांच मों छोकरो थे हैं डरेक ग्रूप मात ये ज़रूनाने पसंद करें पछे ये लोको ये पांच जे पला-पला आग अने बढ़ा ये ने शिख्यों अ ये अने ये कहा हूँ कि ये अधे र्यूर बढ़ा सेनियर लॉर्नर तो ये नहीं लुष्य रूर्नर ये तो मैत अमारह कृप नहीं शिख्यों पाच आओ अगो हूँ किया ल्यावा हूँ अगोनत अगोने अपन अगोने सब्स्टिक प्रदूशन नह थै जो एख्यों तो सेल्फ लर्निंग, पीर ग्रूप लर्निंग, टीचर नो खर्चो नहीं, एलो को महनत करेको नहीं उपर वाल पांच जना उपर, पर्फेक्ट सिखवे, और ने बेद यवसा पेकर, तमारा ग्रूप नहीं तम्हें सिखवता आवो, और ते लो कोई जोई हूं के सिख्षकों न आपने, पने, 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 पुली गया थी, ए याद अपावा माटे आजनी स्टीबीर छे, के सिख्षक, तू जोतीर धर्चों, एक्यो बेरी मच्च,